दुनिया में एक से बढ़कर एक अजीबोगरीब मान्यताएं हैं। कई तो ऐसी हैं जिनके बारे में जानकर सिर चकरा जाएगा। ऐसी एक परंपरा उत्तर प्रदेश के जालौन में सालों से जारी है। हम बात कर रहे हैं लंका मीनार की, जो रावण की समर्पित कहा जाता है कि दिल्ली के कुतुबमीनार के बाद ये सबसे ऊंची मीनार है। इसका निर्माण करने वाला शख्स रामलीला में रावण की भूमिका निभाता था। उस रावण से इतना लगाव था कि उसने लंका नाम से ही मीनार का निर्माण करवा दिया। ऐसा कहा जाता है कि इस मीनार पर भाई-बहन एक साथ चढ़कर ऊपर नहीं जा सकते। इसके बारे में अच्छी कहानी जानते हैं। उत्तर प्रदेश के जालौन जिले में बुंदेलखंड के एंट्री गेट kalpi में स्थित एक मीनार के अंदर रावण के पूरे परिवार का चित्र बनाए गए हैं। वैसे मीनार ज़्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन अपनी अजीब मान्यता की वजह से जगह एक टूरिस्ट स्पॉट में बदल चुकी है। इस जगह का अनुभव लेने के लिए लोग यहाँ दूर दूर से आते हैं। लंका मीनार के निर्माण की कहानी बड़ी दिलचस्प है। जानकारी के अनुसार ये मीनार अठारह सौ सत्तावन में मथुरा प्रसाद नाम के शख्स ने बनवाई थी। मथुरा प्रसाद ने रावण की याद में इस मीनार का निर्माण करवाया था। इसके लिए इसका नाम लंका मीनार रखा गया। मथुरा प्रसाद एक कलाकार के रूप में ज्यादातर रावण का किरदार निभाते थे। ऐसा कहा जाता है कि रावण की भूमिका ने उन पर इतनी बड़ी छाप छोड़ी कि उन्होंने रावण की याद में एक मीनार बना डाली। लंका मीनार को बनाने में 20 साल का समय लगा। इसकी ऊंचाई 210 फीट है और इस मीनार को बनाने में उस समय करीब 2 लाख रुपए का खर्चा आया। यहाँ कुंभकर्ण और मेघनाथ की बड़ी मूर्तियां भी लगाई गई हैं। कुंभकर्ण की मूर्ति करीब 100 फीट तो वहीं मेघनाथ की मूर्ति 60 फीट की है। यहाँ भगवान शिव के साथ साथ चित्रगुप्त की मूर्ति भी देख सकते हैं। 180 फीट ऊंची नाग देवता की भी मूर्ति यहाँ स्थापित है। चूंकि रावण शिव भक्त था, इसलिए मंदिर होने की ये एक भी वजह हो सकती है। लंका मीनार को लेकर एक अजीब मान्यता है कि इस मीनार में भाई-बहन एक साथ ऊपर नहीं जा सकते। असल में मीनार के ऊपर जाने के लिए सात परिक्रमा को पूरा करना पड़ता है, जिसे भाई-बहन नहीं कर सकते। यही कारण है कि मीनार के ऊपर एक साथ भाई-बहनों का जाना मना है। इस मान्यता को आप भी कुछ कह लें, लेकिन स्थानीय लोग सालों से इसका पालन कर रहे हैं और ऐसा माना जाता है कि सात चक्र अगर लगाएंगे, सात परिक्रमा अगर करेंगे तो ये बिल्कुल भी भाई-बहन के लिए मुमकिन नहीं है। क्या आपने इस परंपरा के बारे में सुना था या नहीं, यह हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें।